Hello everyone, welcome back to Homeworkcorner. I hope you all are safe and healthy. आज हम करेंगे इंग्लिश की worksheet और ये हमारा part-4 है। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको सारी वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आप ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर हैं तो थैंक यू सो मच। और अगर आप रेगुलर मेरी सारी वीडियोस को देखते हैं तो प्लीज कमेंट करें, शेयर करें और लाइक भी करें। तो चलिए बिना किसी देरी के हम क्वेश्चन फर्स्ट शुरू करते हैं। Fill in the blanks with suitable conjunctions given in the help box. Correct pronunciation क्या होगी? कंजंक्शंस, ठीक है, कंजंक्शन, कंजंक्शंस। देखिए कंजंक्शंस क्या होते हैं? कंजंक्शंस वो वर्ड होते हैं जो दो सेंटेंसेस को आपस में जोड़ते हैं, ठीक है। एंड, बट, बिकॉज और, और बट, इन वर्ड से हमें, इन कंजंक्शन से हमें इन जो सेंटेंस है इनको फिल करना है। Come in blank get out, अंदर आ जाओ या चले जाओ बाहर, तो कम इन और get out. Rahul is strong but fool, Rahul जो है स्ट्रोंग तो है लेकिन मूर्ख है। Neha and Meenu are best friends, Neha और मीनू क्या है? बेस्ट फ्रेंड्स है। ही विल नॉट कम, वह नहीं आएगा क्योंकि वह बीमार है। तो बिकॉज का यूज हम कहाँ करते हैं? जब हमें कोई रीजन देना हो या कारण बताना हो। एंड का यूज हम दो, अ, जो हमारे नाउन होते हैं उनको जोड़ने के लिए करते हैं, जैसे Neha and Meenu. He is poor, sorry यहाँ पे आर आएगा, बट ऑनेस्ट, वह गरीब है लेकिन ईमानदार है, ठीक है, वह गरीब है लेकिन ईमानदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है complete the following sentences using much और मैनी। देखिए मच और मैनी का यूज हम कहाँ करते हैं? मैनी का यूज हम करते हैं काउंटेबल नाउन के साथ, जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जैसे कि 1 2 3 4 5। एंड और मच का यूज हम करते हैं अनकाउंटेबल नाउन के साथ, जिन्हें हम काउंट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल वाटर, अब पानी को हम एक पानी, दो पानी या तीन पानी काउंट नहीं करते। तो चलिए इन फिल इन द ब्लैंक्स को हम फिल करते हैं। सो गेस्ट को तो हम काउंट कर सकते हैं ना। So how many guest are there, how many, कितने गेस्ट है वहां पर, ठीक है। How blank air is there in balloon, एक हवा दो हवा करते हैं हम? नहीं करते। तो how much, how much air is there in balloon, balloon में कितनी हवा है। How many eggs you ate, तुमने कितने अंडे खाए, काउंट कर सकते हैं भाई, तो how many. How blank books have you read, how many, अब आप बुक्स को भी रीड कर सकते हैं।
अब वर्क को तो आप काउंट नहीं कर सकते ना, तो how much work do you have left, आपका कितना काम बचा हुआ है। ठीक है, हमारा थर्ड क्वेश्चन है write the correct homophone to fill in the blanks. Homophones के लिए मुझे रिक्वेस्ट आई है, बहुत जल्द मैं आपके सामने इसकी worksheet लेकर आऊँगी। देखिए होमोफोन्स क्या होते हैं, जिनकी साउंड हमें सेम होती है लेकिन जिनका अर्थ अलग होता है। जैसे I will go to Agra blank train. अब देखिए ये बाई और ये बाई दोनों की प्रोनाउंसिएशन सेम है, लेकिन इस बाई का मीनिंग अलग है। इसका मतलब होता है खरीदना और इसका मतलब होता है द्वारा। तो हम, मैं I will go to Agra, मैं आगरा जाऊँगा किसके द्वारा, ट्रेन के द्वारा, तो by train. Okay, my blank is 14 years old. अब एस यू एन सन मतलब सूरज होता है और एस ओ एन मतलब बेटा होता है, तो यहाँ पे हम सन की बेटे की उम्र बता रहे हैं। He is sorry he blank a letter to his brother, ये सॉरी आई है। तो देखिए इस राइट का मतलब होता है लिखना और इस राइट का मतलब होता है सही। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा लिखना, ही राइट, और यहाँ पे एस भी लगेगा क्योंकि सिंगुलर ही क्या है, सिंगुलर प्रोनाउन है जिसके साथ हम वर्ब में एस या ई एस लगाते हैं। She bought a new dress. देखिए तो यहाँ पे N E W new dress, new का मतलब होता है नया और के एन ई डब्ल्यू इस न्यू का मतलब है ये नो की सेकेंड फॉर्म है जिसका मतलब होता है जानना। के एन ओ डब्ल्यू मतलब जानना, I know him, मैं उसे जानता हूँ, तो ये उसकी पास्ट फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म है। Please blank for some time. देखिए इस वेट का मतलब होता है इंतजार करना और इस वेट का मतलब होता है वजन। तो यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि कुछ देर के लिए आप इंतजार कर रहे हैं, please wait for some time. Fourth question है make noun from the words by adding E R और ओ आर। मैं आपको बताना चाहती हूँ यहाँ पे जो टीच, वर्क, अ, जो लिखा हुआ है, एक्ट, ड्राइव, प्ले, ठीक है, इन वर्ड में हम ई आर, ठीक है, या ओ आर लगाकर हमें इनको क्या बनाना है, इन्हें हमें नाउन बनाना है। तो देखिए टीच मतलब होता है सिखाना, लेकिन अगर मैं इसके साथ ई आर ऐड कर दूँ तो ये बन जाएगा टीचर, और टीचर क्या है, नाउन वर्ड है, कॉमन नाउन है। वर्क, वर्क होता है काम करना, लेकिन अगर मैं इसके साथ ई आर लगा दूँ तो बन जाएगा वर्कर, काम करने वाला। बॉक्स क्या है, बॉक्स डब्बा है, लेकिन अगर मैं इसके साथ ई आर लगा दूँ तो ये बन जाएगा बॉक्सर, जो कि बॉक्सिंग करते हैं। एक्ट, एक्ट मतलब होता है एक्ट यानी कि अभिनय, कार्य, लेकिन अगर मैं यहां कर दूँ ओ आर तो ये बन जाएगा एक्टर, जो अभिनय करता है। ड्राइव, अब ड्राइव का मतलब होता है चलाना, लेकिन अगर मैं ई आर जोड़ दूँ तो ये बन जाएगा ड्राइवर, चलाने वाला। प्ले का मतलब होता है खेलना, लेकिन अगर मैं इसके साथ ई आर जोड़ दूँ तो ये बन जाएगा प्लेयर, खेलने वाला।
अब हमारा फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन है अंडरलाइन द एडवर्ब. देखिए एडवर्ब की भी एक वीडियो मैं आपको लेकर आऊँगी। जो एडवर्ब होते हैं वो काफी टाइप के होते हैं, जैसे कि हमारा एडवर्ब, जो एडवर्ब होता है वो वर्ब के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता है, यानी कि उसके बारे में एक्स्ट्रा बता देता है हमें। जैसे she reads, अब देखो रीड क्या है यहाँ पे, वर्ब है, लेकिन उसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या है, वेल, ठीक है। और यहाँ पे काइंड ऑफ एडवर्ब में क्या है, जैसे यहाँ पे बता रहा है उसने कैसा पढ़ा, हाउ, ठीक है, how adverb है, एडवर्ब ऑफ how बोल सकते हैं उसको। तो यहाँ पे हाउ का पूछा है उसने। मोस्टली जो एडवर्ब होती है वो हमारे क्वेश्चन का जवाब देती है। क्या देती है, जो हम क्वेश्चन पूछते हैं उसका जवाब देती है कि उसने कैसा पढ़ा, how, well, ठीक है। ही मैट मी यस्टरडे, वह मुझे यस्टरडे को मिला, व्हेन, ठीक है, क्या है ये, when, yesterday. Anu is waiting inside, ये किसके बारे में पूछ रहा है, कहाँ वेट कर रही है अनु, इनसाइड प्लेस, ठीक है, inside place. The sun shines brightly, सूरज कैसा चमक रहा है, how, brightly. The baby cried out loudly, बच्चा कैसा रो रहा है, कैसे, how, loudly, ठीक है। तो ये सारे हमारे क्या है, एडवर्ब्स हैं। डोंट वरी अगर आपको ये समझ नहीं आया हो, मैं एक कंप्लीट वीडियो इसके ऊपर लेकर आऊँगी। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.